बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। Pakistan में आज तारीख है जी बारह जनवरी दो हज़ार छब्बीस। हमारी वीडियो का टॉपिक है Pakistan के जून बजट तक दो हज़ार चौबीस तक सोने का रेट क्या एक्सपेक्टेड है। देखें, इससे पहले भी बहुत सारी वीडियोस आई हैं गोल्ड के लिहाज से। दो सोलह दो बीस तक की जो प्रिडिक्शन है वो बिल्कुल एक्यूरेट हुई है, लेकिन मुतअद्दिद जो ऐसी प्रेडिक्शंस थी जो कि बिल्कुल सही साबित नहीं हुई, ठीक है, I admit it. लेकिन उसका मकसद ये है, अगर तो आप इकोनॉमी के साथ स्टैंड करके गोल्ड रेट निकालते हो और Pakistan की इकोनॉमी का आप जो हाल देखते हैं उसके बावजूद अगर आपके यहाँ गोल्ड नहीं बढ़ रहा तो ये बड़ी अच्छी बात भी है, लेकिन बड़ी परेशान कुन बात भी है। अच्छी बात इसलिए है कि अगर तो ये स्टेबल रहता है दो सोलह बीस तक, इस्टेब्लिशमेंट इकोनॉमी को स्टेबल रखती है और जो गोल्ड है वो दो सोलह से बीस तक रहता है, तो which is very good for Pakistan economy and also which is very good for Pakistan people. लेकिन अगर ये स्टेबिलिटी सिर्फ निगरान हुकूमत तक है, जैसे आपको पता है पीडीएम की हुकूमत में सब कुछ हो सकता था, लेकिन पीडीएम की हुकूमत में ऐसा नहीं हुआ और ये निगरान हुकूमत की जैसे ही हुकूमत आई उसके बाद सारे हालात बेहतर होना स्टार्ट हो गए। तो निगरान हुकूमत क्योंकि बगैर किसी दबाव के काम करती है, पार्टी इलेक्शंस और कैंपेन्स वगैरह के, तो मेरा ये मानना है कि जून बजट तक अगर आप गोल्ड रेट को देखें, Pakistan के अंदर जो भी पार्टी बरसर इक़्तिदार आएगी, आपका गोल्ड रेट सर ऑटोमेटिकली अगर तो ये स्टेबिलिटी हटती है तो आपका गोल्ड दो लाख चालीस दो लाख साठ के दरमियान में होगा, ठीक है। ये दो बैतालीस भी हो सकता है, दो पैंतालीस भी हो सकता है, लेकिन दो साठ तक आपका रेट जून बजट तक होगा। उसके बाद ये है कि इस दफ़ा जो जून बजट आपका अनाउंस होने जा रहा है इसमें मज़ीद टैक्सेस लगेंगे। मज़ीद टैक्सेस क्यों लगेंगे? क्योंकि आपकी टैक्स कलेक्शन आपने IMF के अगले नए मुआहदे के मुताबिक करनी है। IMF एक वाहिद इदारा है जो ना ही किसी मुल्क की प्रॉस्पेरिटी के लिए काम करता है, उनका मकसद ये है कि अपनी शर्तें बनवाना और किसी भी मुल्क को अपने कानून नाफिज करके देना, यानी उस मुल्क के ऊपर आप ये कह लें कि जगह टैक्स करना। अब IMF क्योंकि जगह टैक्स इस वजह से कर रहा है कि हम मकरूज़ हैं, पच्चीस अरब डॉलर की हमने पेमेंट भी करनी है, तो जून बजट तक अगर आप गोल्ड मार्केट को देखते हो Pakistan में, इंटरनेशनल मार्केट देखें कहाँ तक खड़ी है, उन्नीस सौ के बाद अब दो हज़ार का हिस्सा है, अब इसका दो हज़ार एक सौ का हिस्सा रह गया। अब ये दो हज़ार एक सौ की रेंज में आएगी इंटरनेशनल मार्केट, दो हज़ार चौबीस पे अप्रोक्स ये दो हज़ार तीन सौ तक भी जा सकती है, जो इंटरनेशनल मार्केट के स्पैट्स है। तो अब अगर आप जून बजट तक गोल्ड को देखते हैं, आप अगर स्टेबल रेट के रखे हुए आपका रेट आपने ख़रीदा है दो लाख छः हज़ार से दो लाख दस हज़ार तक, तो आपके लिए कोई जल्दबाजी नहीं है, ना ही ये सेलिंग पॉइंट है और ना ये बाइंग टाइम हो सकता है। बीस पच्चीस परसेंट अगर आप बाय करते हो टोटल कैश वैल्यू का, ये आपका बाइंग टाइम हो सकता है, लेकिन ये आपका सेल पॉइंट नहीं है। बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुप्स लोगों ने बनाया, लोग कह रहे हैं ये सेलिंग टाइम है, बिल्कुल सेलिंग टाइम नहीं है। आप जून बजट तक इंतज़ार करें। अभी दिन ही क्या हुआ है, आपने अगर नए साल के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट्स को देखना है तो आपको थोड़ा सा होल्ड करना पड़ेगा। नए साल के पहले दो महीनों में Pakistan की इकोनॉमी का अंदाज़ा हो जाएगा कि स्टैट्स कहाँ पर जा रहे हैं। तो मज़ीद इसी तरह की वीडियोस के लिए आप जो जुड़े रहना PakistanandWorldTv के साथ। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।